नमस्कार, मैं हूं प्रिया और एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करती हूं हमारे खास सीरीज में, जिसमें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं कि MakarSankranti के दौरान क्या क्या विशेष व्यंजन छत्तीसगढ़ में बनाए जाते हैं। ममता वधिया जी हमारे साथ हैं और उनके साथ मिलकर ही हम आपको बता रहे हैं कि क्या क्या विशेष व्यंजन MakarSankranti में छत्तीसगढ़ में बनाए जाते हैं। ममता जी, स्वागत है आपका ईटीवी भारत में।
नमस्कार,
क्या बना के खिला रही हैं आज हमारे दर्शकों को?
मैं अभी बनाती हूँ आपके लिए मस्त मूंगफली के एकदम मस्त टेस्टी लड्डू और
जी, जब MakarSankranti का जिक्र हो तो लड्डुओं का ही ऐसा लगता है कि सारी तस्वीर सामने आ जाती है।
वैरायटी। हाँ, आपको आपके घर से लेकर के बाहर भी निकलेंगी ना तो लड्डू ही मिलेंगे आपको देखने में भी और टेस्ट के लिए भी, क्योंकि ये MakarSankranti त्योहार ही ऐसा है कि गुड़ का स्वाद लेना है, तिल मूंगफली गर्म करता है हेल्थ के, तो उसके लिए भी, और मीठापन, इसलिए तो भी आपको लड्डू ही मिलेंगे।
जी,
तो मैं अभी आपको फिर मूंगफली के लड्डू खिलाती हूँ बना करके। तो बनाते हैं मूंगफली लड्डू।
चलिए बनाते हैं। तो ममता जी, आज जो आप हमारे दर्शकों को मूंगफली के लड्डू बना के खिलाने वाली हैं, उसमें इस्तेमाल क्या क्या किया जाता है?
हाँ, मूंगफली के लड्डू में हम सिर्फ ये मूंगफली यूज़ करेंगे, सैगा मूंगफली देख लीजिए, और ये गुड़, बस इससे ही लड्डू बन जाएगा।
जी,
मैं दो ही सामान लगेंगे।
ये दो ही सामान लगेंगे और लड्डू बनके तैयार हो जाएगी।
हाँ, मूंगफली के तो हम क्या करते हैं, पहले हम ये मूंगफली रोस्ट करेंगे, उसके बाद हम गुड़ का लड्डू का पाक बनाएंगे।
जी
तो पहले मैं इसको रोस्ट करती हूँ। चलिए इसको मैंने गैस ऑन कर लेती हूँ और ये कढ़ाई मैंने चढ़ा दी।
जी, हल्की लग रही है कि कढ़ाई गर्म हो गई है।
हाँ देखिए, मध्यम आंच में मैंने कढ़ाई रखा हुआ है। अब हम इसको रोस्ट करते हैं, है ना।
जी जी
इसको मैम लगातार चलाते हुए करना है ताकि इसका सब तरफ से अच्छा से सिक जाए ये, वरना क्या होगा कि एक ही साइड गर्म होकर के जितना देर तक वहाँ रहेगा तो जलने का डर रहता है।
जी,
तो इसको हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे और कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक ये भूनेगा।
चलाते रहेंगे,
और अगर तेज आंच करेंगे जल्दबाजी में तो स्वाद अंदर तक से वो सिकेगा नहीं, तो लड्डू का मज़ा नहीं आएगा। तो थोड़ा टाइम इसमें लगेगा और फिर लड्डू फटाफट बन जाएगा।
नहीं आ पाएगा। जी
देखिए ये मैं इसको लगातार भूनती हूँ।
जी, तो अब फल्ली पूरी तरह से भुन चुकी है हमारी।
हाँ, ये फली देखिए लगभग, इसको कैसे टेस्ट करेंगे मैम, ये देखिए छिलका निकल रहा है, है ना।
जी
तो ये जब तक छिलके छोड़ते हैं तब तक इसको और अब मस्त मध्यम आंच में भुनना है।
जी
अब ये मैं गैस बंद कर देती हूँ। ये हमारा मूंगफली भून के तैयार है।
जी
अब हम इसके छिलके उतार लेंगे थोड़ा ठंडा करके, है ना।
जी।
उसके बाद हम गुड़ को रेडी करेंगे पका करके।
ये फल्ली जो है वो दो टुकड़े हो गई, पूरा छिलका निकल गया है और अब तैयार है फल्ली पूरा तरीके से।
हाँ देखिए बहुत सौंधी खुशबू भी आ रही है। हम इसको ऐसे हाथ से कर रहे हैं, ये दो भाग में निकल भी जा रहा है।
जी।
अगर आप चाहो तो इसको थोड़ा और क्रश कर सकते हो, है ना, अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको ऐसे ही इतने भाग में रखना चाहते हैं या इसको क्रश कर।
जी। जी, कि और छोटा करना चाहते हैं। जी।
हाँ ये हो गया। अब चलिए हम गुड़ पकाते हैं।
जी।
ये जो मैंने गुड़ लिया हुआ है मैम, इसको मैं आधे कप पानी में पिघला करके इस रूप में रखा हुआ है मैंने, है ना।
जी। जी।
ये पिघला के छान के मैं ऐसे बना के रखी हूँ, इसको हम पकाते हैं।
जी। ठीक है।
चलिए हम ये पकाएंगे।
जी।
कढ़ाई रख दी मैं, और ये गुड़ भी हमारा धीमी आंच पे पकेगा मैम, जैसे मैं पहले बताई हूँ कि गुड़ हमारा कभी भी तेज आंच में नहीं पकेगा।
जी। नहीं पकेगा, जलने की जो चांसेस रहते हैं वो काफ़ी रहते हैं।
हाँ, जलने के चांसेस होते हैं और टेस्ट भी खराब भी लगेगा जब क्या जल जाएगा तो। और बहुत जल्दी ये उखरा पाक में मत आए, इसके लिए भी आंच का ख्याल रखा जाता है।
जी जी जी। जी।
और ये गुड़ पकने को जब होगा तो हम पानी में टेस्ट करेंगे, है ना।
जी। देख के ऐसा लग रहा है कि अब गुड़ जो है पकने को है बस।
हाँ बस देखिए मैम, ऐसे बबल्स आने लग गए हैं। अब ये बहुत जल्दी पक जाएंगे।
जी।
इसको हम जांच करने के लिए पानी में देखिए थोड़ा सा हम डाल के देखते हैं।
जी।
ये देखिए अब ये पानी में फैल रहा है, फैला हुआ है, मतलब अभी थोड़ा टाइम है इसके पकते तक।
जी।
हम क्या करते हैं, इस पॉट पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे जिसमें हमको फल्ली को लपेटना है गुड़ से,
जी। जी, ताकि वो बर्तनों से चिपके ना। और जी।
चिपके ना। हाँ तो ये मैं थोड़ा सा तेल लगा के ग्रीस कर लेती हूँ। देखिए इसको रखूँगी, रेडी है, रखना ज़रूरी है ताकि हम इसके फल्ली पलट सकें और उसके बाद ऊपर से गुड़ डाल सकें।
जी। जी।
ये और ये मैंने भुना हुआ फल्ली को इस पर डाल दिया, ठीक है।
और इधर गुड़ भी जो है लगभग पकने को है।
और यह गुड़ हाँ बिल्कुल धीमी आंच में पक रही है, इसकी खुशबू भी आने लग गई, देखिए, है ना।
जी। जी।
इसको पक देखने का वही है कि हम पानी में देख लें या फिर ऐसे गिरा के भी देख सकते हैं।
जी।
अभी पतला है, इसका तार नहीं बना है, बस होने ही वाला है थोड़ी देर में।
जी।
तो इसका मैम ऐसे बनाते हैं। और जैसे मैंने भी वो बताया आपको कसार लड्डू में जो कच्चे गुड़ से बनाते हैं ना, हम उसको इसको पीस के इसमें हम कच्चा गुड़ मिला के भी लड्डू बना सकते हैं।
जी। जी, उससे वो उन लोगों के जो बुजुर्ग लोग रहते हैं जिनके दांत कम रहते हैं उनके लिए वो।
उस बुजुर्ग लोग हैं, हाँ हाँ, वो बहुत प्यार से खाते हैं उसको, क्योंकि उनको चबाना नहीं पड़ता है और वो भी एक अलग टेस्ट आता है।
जी।
पका गुड़ का लड्डू का और कच्चे गुड़ का लड्डू का दोनों का टेस्ट तो थोड़ा होगा ही, हाँ, लेकिन वो उसका ही बहुत अच्छा लगता है।
डिफरेंस रहता है। जी।
कभी भी आप भी बना के खा सकते हैं। और जहाँ तक बहुतों के घर पे अभी जो तिल सकट जो होता है ना, मांग का जो सकट पड़ता है, देखिए अभी ये पिघला हुआ है, ये हाथ में नहीं आ रहा है, मतलब थोड़ा टाइम है और।
जी।
तो उसमें पीस की जनरली बहुतों के घर में पीस के ही बनता है तिल का और फल्ली का लड्डू।
जी जी जी। जी।
कच्चे गुड़ को, वो भी और आसान है। अगर और आपको ये गुड़ पकाने में किसी को बोर लगता है, यार यार कौन पकाए, तो वैसे बना के खा सकते हैं।
बिल्कुल। और कई वर्किंग वुमेन भी हैं जो चाहती हैं कि त्योहार के लिए डिश भी बन जाए, काम भी चलता रहे और जल्दी भी हो जाए, तो वो चाहें तो वो बिना गुड़ पकाए भी लड्डू अपने घर पर बना सकती हैं।
हाँ बन जाए, हाँ हाँ बना सकते हैं। रेडी हो गया। देखिए मैं गैस बंद करती हूँ, ये आपको दिखा दूँ थोड़ा। देखिए गैस बंद कर देती हूँ। ये देखिए पानी में बिल्कुल अलग अलग हो गया, ये उठ रहा है। देखिए ये इसका असली समय है गुड़ का लड्डू बनाने का, ये उठ गया।
जी
अब हम इसको क्या करेंगे, मूंगफली में डालेंगे।
जी, गरम तुरंत है।
देखिए हम गुड़ में मूंगफली नहीं डालेंगे, मैं पहले भी आपसे बताई थी, हम इसमें डालेंगे।
हाँ जी,
सारे मूंगफली के दाने में गुड़ मिल गया है, है ना।
मिल गया है।
ये इसको थोड़ा ठंडा करने देंगे मैम, गरम गरम ये लड्डू नहीं बनेगा।
जी जी
और हम थोड़ा सा हाथ ऑयल हाथ में ऑयल लगा लेंगे ताकि वो चिपके मत।
जी। तो इसे पहले ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, बस थोड़ी सी जैसे हाथ में पकड़ में आ जाए इतना।
हम्म
उसके बाद हम हाथ में तेल लगा के करेंगे इसको।
जी। तो ये अभी ठंडा हो गया है ताकि इसे हम बांध सकें, हाथ से छूने लायक, मतलब ठंडा हो गया है,
हाँ हाथ से छूने लायक हो गया देखिए। और इसमें तेल लगाने की वजह से इसमें ज़्यादा गुड़ और ये सब चिपकता नहीं है।
नहीं चिपक रहा है।
मैं हाथ पे तेल लगा के बर्तन का इसका निकाल लेती हूँ करछुल का, और लड्डू बनाते हैं।
जी,
देखिए मैं बड़े आसानी से लड्डू बनेगा।
एकदम आसानी से दो तीन बार आप घुमाएंगे तो लड्डू का जो है शेप आ जा रहा है।
हाँ हाँ शेप आ जाएगा। और जैसे मैं पहले बताई थी तिली के में, हम इसमें थोड़ा देर बाद हम इसको और एक बार दबा देंगे तो ठंडा होने से और एक बार शेप आ जाएगा बनाने से।
शेप फिर से दे देंगे। जी, इसमें ज़्यादा ना तो सामान यूज हुआ ना ज़्यादा समय लगा।
हाँ बस मूंगफली और गुड़ से ये लड्डू बनके तैयार है
जी जी। और हर MakarSankranti खासकर इसे बनाया ही जाता है।
जाता है। ये मूंगफली तिली चूँकि ठंड का समय रहता है तो इसका भी तासीर गर्म होता है।
जी
ऐसे ही जितने भी गर्म चीज़ जो होते हैं अपने को, ये हम दोबारा कर लेंगे।
जी जी। के तैयार होगा।
तैयार है मैम, देखिए ये
जी
बताइए कैसा बना है।
बिल्कुल, ये देखने में इतना सुंदर दिख रहा है। और आप देखें तो हर जो मूंगफली है उस पर गुड़ का जो लेयर है वो सभी पर दिख रहा है, आप अगर देखें तो। और सभी लड्डू का एक जैसा शेप है और बहुत जल्दी, सिर्फ दो सामग्री इसमें लगी और बहुत जल्दी ये बनके तैयार है। और हर बार जब हम MakarSankranti की बात करते हैं तो तिल के लड्डू, मूंगफली के लड्डू, ये इन सब का जिक्र तो होता ही है।
इन, इनके इनके बगैर त्योहार अधूरा है। <laughs>
बिल्कुल। तो मैं आपको अभी स्वाद लेके बताऊंगी, क्योंकि जब गुड़ पकता है तो उसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है और वो खुशबू हमें यहाँ पे आ रही है। मैं आपको खा के बताती हूँ कि ये बना कैसा है। तो ये जो है अभी थोड़ा थोड़ा गर्म है और हल्का गर्म का स्वाद जो है वो और अच्छा आता है।
हाँ ठंडा होने पे थोड़ा और कड़क हो जाएगा ये।
हम्म।
ये बिल्कुल एग्जैक्ट जितना मीठा होना चाहिए उतना मीठा है, ना ही ज़्यादा गुड़ है ना फली की जो संख्या है वो ज़्यादा है, दोनों ही इक्वल पोर्शन में और बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं है। तो यदि आप भी इस MakarSankranti अपने घर पर मूंगफली के लड्डू बना रहे हैं तो ये विधि आपके लिए है। कैमरामैन मिथिलेश साहू के साथ प्रिया पांडे, ETV Bharat, Raipur.